Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो में हमने वाक्यांश के लिए एक शब्द स्टार्ट किए थे, 92 तक हमने कर लिए थे और चलिए आज हम करते हैं और आज हम पूरा कर लेंगे इसे। वाक्यांश के लिए एक शब्द बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके सिलेबस में ये लगा हुआ है तो आपको करना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक 9 से लेकर 12 तक की हिंदी व्याकरण को कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। कठिनाई से प्राप्त होने वाला वो कहलाएगा दुर्लभ, ठीक है, जो बहुत मुश्किलों से मिले वो कहलाएगा दुर्लभ। दूर की सोचने वाला दूरदर्शी, जिसे करना कठिन हो वह कहलाएगा दुष्कर। धर्म को चल, चलाने वाला धर्म प्रवर्तक, धर्म को चलाने वाला कहलाएगा धर्म प्रवर्तक। मांस न खाने वाला निरामिष, तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था मांस खाने वाला, तो यहाँ है मांस को न खाने वाला निरामिष। 98 पर है ईश्वर में विश्वास न रखने वाला नास्तिक और विश्वास रखने वाला आस्तिक। जो अभी पैदा हुआ है वह कहलाएगा नवजात, ठीक है। जिसके पास धन हो उसे कहेंगे, जिसके पास धन ना हो उसे कहेंगे निर्धन, और जिसके पास धन हो उसे कहेंगे धनी। नष्ट होने वाला नश्वर, नष्ट होने वाला क्या कहलाएगा? नश्वर। नेक्स्ट है रात में विचरण करने वाला निशाचर, ठीक है, चर यानी विचरण करने वाला और निशा यानी रात। जिसमें ममता न हो वह कहलाएगा निर्मम, जिसमें ममता ना हो वो क्या कहलाएगा? निर्मम। जो भयभीत ना हो यानी जिसे डर ना लगे, जो भयभीत ना हो वह है निर्भीक। जिसका कोई आधार ना हो तो वह कहलाएगा निराधार, ठीक है, निर्धन आधार, निराधार। निरीक्षण करने वाला निरीक्षक, निरीक्षण करेगा तो उसे कहेंगे निरीक्षक। जिसका कोई आकार ना हो तो वह कहलाएगा निराकार, ठीक है, निराकार, निर्धन आकार, निराकार। जिसमें संदेह ना हो उसे कहेंगे निस्संदेह। तो यहाँ पर यदि संधि करेंगे तो क्या होगी? निस्धन संदेह। 110 पर देखिए, बहुत मेहनत करने वाला मेहनती या परिश्रमी, जो आंखों के सामने हो।
उसे कहेंगे प्रत्यक्ष। प्रतिधन अक्ष क्या कहलाएगा? प्रत्यक्ष। जो आंखों के सामने न हो, तो देखिए यहाँ पर तो था प्रतिधन अक्ष यण संधि, जो आंखों के सामने न हो उसे कहेंगे परोक्ष, लेकिन यहाँ पर यण संधि नहीं होगी। यहाँ पर जो मूल शब्द है वो तो है अक्ष, तो यहाँ आएगा परह धन अक्ष। नेक्स्ट है परदेश में रहने वाला प्रवासी, दूसरों पर उपकार करने वाला परोपकारी, जो पाश्चात्य संस्कृति से संबंध रखता है उसे कहते हैं पाश्चात्य। दूसरे लोक से संबंधित पारलौकिक। पत्तों की बनाई कुटिया पर्ण कुटी, पर्ण यानी पत्ता, तो पत्तों से जो कुटिया बनाई है उसे कहेंगे पर्ण कुटी। पंद्रह दिनों का समय पक्ष। रास्ता दिखाने वाला पथ प्रदर्शक, पथ यानी रास्ता और प्रदर्शक दिखाने वाला। जिस जानवर को पाला जाता हो उसे कहेंगे पालतू। पुराने जमाने का उसे कहेंगे प्राचीन। प्रशंसा करने योग्य क्या कहलाएगा? प्रशंसनीय। तो जिनमें आपको परेशानी होगी उनको मैं डिफाइन कर दूंगी, बाकी हम आगे चल रहे हैं तो इनको आप अच्छे से सुनिए और समझिए। प्रशंसा करने योग्य प्रशंसनीय। पुस्तकों के लिए घर पुस्तक धन आलय पुस्तकालय, ठीक है, पुस्तकों के लिए जो घर है उसे कहेंगे पुस्तकालय। उसके बाद है दूसरों पर आश्रित रहने वाला कहलाएगा परावलंबी। हाथ से लिखी पुस्तक जो हाथों से लिखी जाती है तो क्या कहलाएगी? पांडुलिपि, ठीक है। तो कई बार ऑप्शन में हस्तलिखित भी आ जाएगा, लेकिन हमें क्या लिखना है? हाथ से लिखी पुस्तक जो है उन्हें कहेंगे पांडुलिपि। जो बहुत कीमती हो यानी बहुमूल्य, ठीक है, बहुमूल्य। बहुत बोलने वाला वाचाल। नेत्रहीनों को पढ़ाने की लिपि क्या कहलाती है? ब्रेल लिपि। जो पहले का हो भूतपूर्व, ठीक है। मांस खाने वाला मांसाहारी, तो हमने देखा था जो मांस न खाता हो उसे कहते हैं निरामिष, जो मांस खाने वाला है उसे कहेंगे मांसाहारी। कम खर्च करने वाला मितव्ययी, ध्यान देना है, कम खर्च करने वाला मितव्ययी। जहां रेत ही रेत हो मरुभूमि। महीने में एक बार होने वाला मासिक, वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक। मर्म को छूने वाला मार्मिक, ठीक है, मर्म में एक प्रत्यय लगते ही क्या बना? मार्मिक। और कैसे बना ये? जब हमने प्रत्यय किए थे, जब मैंने आपको समझाया था कि एक प्रत्यय लगते ही पहले वर्ण जो है उसमें क्या है? वृद्धि हो गई। लकड़ी काटने वाला लकड़हारा, जो लोगों का प्रिय हो लोकप्रिय, लोक यानी लोग और लोगों को प्रिय हो लोकप्रिय। वर्णों की माला वर्णमाला। वर्ष में होने वाला वार्षिक। जिसका विवाह हो गया हो उसे कहेंगे विवाहित। नेक्स्ट देखिए, विष्णु का उपासक वैष्णव, इसी तरीके से शिव का उपासक शैव। जिसका विश्वास किया जा सके तो वह होगा विश्वसनीय। हँसी मजाक करने वाला विदूषक, ठीक है। तो कुछ ऐसे शब्द जिनको आपको याद करना है और जिन्हें आप समझ रहे हैं उनको याद करने की जरूरत नहीं है, उन्हें तो आपने समझ लिया और वो आपके माइंड में बैठ गए। लेकिन जैसे हँसी मजाक करने वाला, इसे विदूषक कहते हैं, तो इसे आपको याद करना है। जो कानून द्वारा मान्य हो वह कहलाएगा वैधानिक, ठीक है। नेक्स्ट है शक्ति का उपासक शाक्त कहलाता है, इसे आपको याद करना है। शक्ति का उपासक क्या कहलाएगा? शाक्त। शिव का उपासक शैव। जो सगा भाई हो वह कहलाएगा सहोदर। एक ही जाति के लोग सजातीय, स यानी समान और जाति के सजातीय। जो याद रखने योग्य है स्मरणीय। अच्छे चरित्र वाला चरित्रवान। सप्ताह में होने वाला साप्ताहिक। अब देखिए यहाँ पर भी एक प्रत्यय लगा, सप्ताह में एक प्रत्यय लगते ही क्या बना? साप्ताहिक। सत्य बोलने वाला सत्यवादी। संगीत का ज्ञान रखने वाला संगीतज्ञ। एक कक्षा में पढ़ने वाला सहपाठी। सेवा करने वाला सेवक। जो सरलता से प्राप्त हो उसे कहेंगे सुलभ। नेक्स्ट है सब कुछ जानने वाला सर्वज्ञ। ज्ञ का अर्थ होता है जानना और सर्व यानी सब कुछ, तो सब कुछ जानने वाला सर्वज्ञ। जो हर स्थान पर हो तो वह सर्वव्यापक। जो सहन करने में समर्थ हो, तो जो सहन करेगा तो उसे कहेंगे सहनशील। जो स्वयं सेवा करता हो स्वयं सेवक। अपने राष्ट्र से संबंधित राष्ट्रीय। हिंसा करने वाला क्या कहलाएगा? हिंसक। अपने दस्तखत उनको कहेंगे हस्ताक्षर। हस्त यानी हाथ से, अक्षर, ठीक है, हस्त धन अक्षर हस्ताक्षर। हंसने हंसाने वाला उसे कहेंगे हसोड़। क्या कहेंगे? हसोड़, ठीक है। तो ये हमने वाक्यांश के लिए एक शब्द कंप्लीट किए हैं। तो आप लोगों को इसे एक बार और आप वीडियो को सुनिएगा, आपको रिवाइज हो जाएगा और आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में व्याकरण के नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। Thank you.